Hello guys, welcome to our channel Easy Tutorial Point. तो आज की इस वीडियो में हम लोग government college of engineering and ceramic technology GCECT के ऊपर फुल रिव्यू करने वाले हैं। इंट्रोडक्शन से स्टार्ट करेंगे, उसके बाद इसका एफिलिएशन देखेंगे, क्या क्या एफिलिएशन है इस कॉलेज में, उसके बाद कैंपस देखेंगे, पूरा कैंपस देखेंगे, इंफ्रास्ट्रक्चर कैसा है वो भी देखेंगे, उसके बाद क्या क्या कोर्सेज प्रोवाइड करता है, क्या क्या ब्रांचेस है इस कॉलेज में, इंटेक कैपेसिटी कितना है, WBJEE 2020 cut off भी देखेंगे, JELET 2020 cut off देखेंगे, गेट स्कोर बहुत अच्छा है इस कॉलेज का, गेट स्कोर भी देखेंगे पिछले साल कितना गेट स्कोर आया था स्टूडेंट लोगों को, उसके बाद फीस स्ट्रक्चर देखेंगे, उसके बाद placement record, most important placement record कैसा गया है इस कॉलेज में पिछले साल, वो भी हम लोग देखेंगे। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं आज की ये वीडियो। सो चलिए इंट्रोडक्शन से स्टार्ट करते हैं। तो this college formerly known as college of ceramic technology was established in the year 1941 by Professor Sashadhar Ray. The college initially started with diploma and certificate course in the ceramic technology. यानी ये कॉलेज इनिशियली स्टार्ट हुआ था diploma and certificate in ceramic technology. Then 1962 में बीटेक डिग्री स्टार्ट हुआ था, affiliation of university of Calcutta. Then finally 2001 में बीटेक डिग्री एफिलिएशन हुआ मैकाउट, एंड उसके बाद 2000 में आईटी जो है बीई होता था, यानी बैचलर ऑफ इंजीनियरिंग आईटी होता था, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, वो भी था यूनिवर्सिटी ऑफ कैलकाटा। उसके बाद सीएससी एंड आईटी दोनों ही मैकाउट के अंदर चला गया 2001 में। ठीक है, अभी आते हैं एफिलिएशन। तो इस कॉलेज में नैक आप लोगों को मिल जाएगा, national assessment accreditation council NAAC आप लोगों को मिल जाएगा। उसके बाद आता है एनबीए। तो एनबीए तो नहीं है, बट इसका अबाउट सेक्शन में आप लोग जाओगे तो उसमें लिखा है कि MTech and BTech information technology and ceramic technology के ऊपर एनबीए है, ऑलरेडी एनबीए है, बट एनबीए में भी नहीं है। ओके, और एनआईआरएफ रैंक के ऊपर बात करते हैं, नेशनल इंडियन रैंकिंग फ्रेमवर्क, तो इसके ऊपर हम लोग बात करेंगे कुछ देर में, क्योंकि ये लोग 2021 में एनआईआरएफ के लिए डेटा सबमिट किया है, तो अभी वो अप्रूव होगा, रैंक मिलेगा, तो अभी डिपेंड करता है फ्यूचर में, तो मे भी मिल सकता है, मे बी नहीं भी मिल सकता है। ओके, तो ये डिपेंड करता है फ्यूचर में। बट इस कॉलेज में नैक आप, आप लोगों को ए ग्रेड मिल जाएगा, NAAC national assessment accreditation council NAAC आप लोगों को ए ग्रेड मिल जाएगा। एनबीए नेशनल बोर्ड एक्रेडिटेशन नहीं है इस कॉलेज में, बट अबाउट सेक्शन में आपको देखने को मिल जाएगा इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एंड Ceramic Technology के ऊपर एनबीए है। बट ओवरऑल WBJEE के रूल्स के मुताबिक या WBJEE के इन्फॉर्मेशन के मुताबिक एनबीए नहीं है। ओके, और एनआईआरएफ के लिए डेटा सबमिट किया है, वो अगर अप्रूव होता है तो रैंक मिलेगा, नहीं तो नहीं मिलेगा। ओके, तो चलिए अभी आगे बढ़ते हैं। सो ये रहा इस कॉलेज का एड्रेस।
उसके बाद आते हैं बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर। तो नंबर ऑफ क्लासरूम है टेन, यानी क्लासरूम बहुत कम है। ई क्लासरूम आपको मिल जाएगा फाइव। बुक्स है लाइब्रेरी में fifteen thousand four hundred seventy nine, thirty lab है, वर्कशॉप येस है, कॉमन कंप्यूटर सेंटर येस है। कंप्यूटर्स आपको देखने को ज़्यादा मिल जाएगा, थ्री हंड्रेड ट्वेंटी कंप्यूटर्स है। एंड सी आर टी जो कंप्यूटर है वो ज़्यादा आपको देखने को मिल जाएगा, यानी जो पहले मिलता था सी आर टी जो टी वी के जैसा होता है, ओके, वो कंप्यूटर आपको देखने को ज़्यादा मिलेगा इस कॉलेज में। एंड अभी न्यू अपडेट किया गया है maybe. Indoor sports facility yes है, आउटडोर स्पोर्ट्स फैसिलिटी भी येस है। एंड बॉयज़ हॉस्टल में कैपेसिटी है एंड सीट है ओनली थर्टी सीट है, गर्ल्स हॉस्टल नहीं है ज़ीरो। बॉयज़ कॉमन रूम वन है, गर्ल्स कॉमन रूम वन है, ओके। तो अभी आते हैं इसका जो कोर्स, इस कॉलेज में एमटेक यानी पीजी लेवल का एमटेक होता है एंड यूजी लेवल का बीटेक होता है। सो, पहले हम लोग देख लेते हैं बीटेक। तो बीटेक में आपको तीन ब्रांच देखने को मिल जाएगा। Ceramic engineering Technology जिसका इंटेक कैपेसिटी है फोर्टी और एट होता है लैटरल, यानी फोर्टी एट टोटल सीट है, बट फोर्टी इसमें दिखा है, बट एट सीट होता है लैटरल के रिजर्व होता है, यानी फोर्टी एट सीट होता है। एनबीए तो नहीं है, नैक है, और इसका जो फैकल्टीज है सेवन। इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का फोर्टी एट इंटेक कैपेसिटी है, NBA no, NAAC yes, and faculty है ओनली सिक्स। फैकल्टी बहुत ही ज़्यादा कम है इस डेटा के मुताबिक। Okay, computer science and engineering forty intake capacity, NBA no, yes, NAAC yes है एंड सेवन फैकल्टीज है। And basic science and engineering and humanities जिसमें थर्टीन फैकल्टीज है। ओके, तो ओवरऑल जो फैकल्टी के ऊपर बात करते हैं तो फैकल्टी बहुत ही ज़्यादा कम है एंड uh, कम इसलिए है क्योंकि इस कॉलेज में आपको तीनों ही ब्रांच मिल रहा है, सिविल, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल ये नहीं मिला, इसलिए इस कॉलेज में फैकल्टी यही है। तो ये आपको फ़ायदा मिलेगा अगर इस कॉलेज में आपको एडमिशन लेना है तो प्लेसमेंट आपको अच्छा खासा मिल जाएगा, क्योंकि इस कॉलेज का जो प्लेसमेंट रिकॉर्ड है मुझे पर्सनली बहुत अच्छा लगा। आप लोग एक बार देखो प्लेसमेंट रिकॉर्ड कितना है। और पर्सनली इस कॉलेज में कोई अदर्स ब्रांच नहीं है, तो ये तीनों ब्रांच के ऊपर ज़्यादा फोकस रहता है, तो ज़्यादा प्लेसमेंट का चांस बढ़ जाता है। ये एक पॉजिटिव पॉइंट है इस कॉलेज का। ओके, अभी आते हैं पोस्ट ग्रेजुएट एमटेक। तो एमटेक में आपको दो ही ब्रांच मिल जाएगा, एक होता है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी और एक होता है Ceramic engineering and Technology, जिसमें इंटेक कैपेसिटी है ओनली एटीन एटीन, एटीन एटीन करके इंटेक कैपेसिटी है। ओके, देन आप लोग देख सकते हो submitted institute data for N I R F two thousand twenty one.
One institute name government college of engineering and ceramic technology यानी N I R F rank के लिए ये लोग अप्लाई किया है 2021 में, जिसका पूरा रिकॉर्ड आपको वेबसाइट में मिल जाएगा, जिसमें आप लोग देख सकते हो अप्रूव इंटेक कैपेसिटी 120 एंड 18 होता है पीजी। सिर्फ और सिर्फ एक ब्रांच को इंक्लूड किया है इसलिए पी एटीन लिखा है, बट वो 36 होगा, ठीक है। सो, अभी आते हैं most important topic WBJEE 2020 cut off कितना गया था। फर्स्ट राउंड का मैं दिखाऊंगा, बाकी राउंड का आप लोग देख लेना वेबसाइट में जाके, एंड एक ही ब्रांच को मैं कवर करूंगा, बाकी ब्रांच आप लोग वीडियो पॉज करके देख लेना, ओके। तो ये आप लोग देख सकते हो, सी एस सी का मैं बता रहा हूँ। तो सी एस सी में आप लोग देख सकते हो जो ओपन रैंक हुआ था, नहीं ओपन कैटेगरी जनरल कैटेगरी के लिए ओपन रैंक हुआ था 1100 से एंड क्लोज रैंक हुआ था 3415 से, ओके। एंड पीडब्ल्यूडी के आप लोग देख सकते हो 49,145 एंड क्लोज रैंक हुआ था 49,145 में। ओबीसी ए में आप लोग देख सकते हो eight hundred eight thousand seven hundred eighty two and to eleven thousand one hundred forty six, okay. OBC B के लिए आप लोग देख सकते हो 4148 एंड क्लोज रैंक हुआ था 4634 एंड एससी के लिए 6447 टू ninety nine thousand eight hundred seventy. Then S T के लिए 34,831 टू 35,081, T F D, T F W के लिए आप लोग देख सकते हो 3,525 टू 3,832, ओके। तो यही था WBJEE 2020 first round का कट ऑफ। उसके बाद आते हैं JELET 2020 कट ऑफ। तो JELET में कट ऑफ नहीं निकलता, तो मैं आप लोगों को एक बता दूंगा, उसके अंदर ही आपको रैंक लाना पड़ेगा, ओके। तो जीएमआर आपको होना चाहिए विद इन 1000, 1000 के अंदर आपको रैंक अगर आए तो आप लोगों को मिलेगा। और इस कॉलेज में तीनों ब्रांच है तो इसलिए आपको 1000 के अंदर ही रखना है। तो आप लोग ट्राई करो eight thousand eight hundred seven hundred के अंदर आपका रैंक आए, ठीक है। एंड आप लोग देख सकते हो इस कॉलेज का जो इंटेक कैपेसिटी है लैटरल का, Ceramic Technology के लिए आपको 11 सीट अवेलेबल है, सीएससी के लिए आपको 13 एंड इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के लिए ओनली 5 सीट अवेलेबल है, ठीक है। तो यही था JELET 2020 का कट ऑफ। तो आपको विद इन 800 700 तक आपको रैंक करना है जीएमआर, तभी आप लोगों को इस कॉलेज को मिलेगा, ठीक है। सो अभी आते हैं फीस स्ट्रक्चर। तो Ceramic Technology के लिए आपको एडमिशन के टाइम 8101 रुपीज़ आपको देना पड़ेगा। उसके बाद बाकी जो सेमेस्टर होगा आपको 4000 देना पड़ेगा। सीएससी के लिए एडमिशन के टाइम आपको 11,601 देना पड़ेगा एंड बाकी सेमेस्टर में आपको 7000 देना पड़ेगा। इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के लिए आपको 18,601 देना पड़ेगा एंड बाकी सेमेस्टर आपको आपको 13,000 देना पड़ेगा। यही था फीस स्ट्रक्चर। तो अभी आते हैं आप लोग देख सकते हो गेट 2021 में जो क्वालिफाइड किया है और all India rank within 1000 के अंदर आया है, आप लोग देख सकते हो सीएससी ब्रांच से Ritesh Kumar Jha all India rank आया था 525 एंड देवमाल्य सेन जिसका आया था ऑल इंडिया रैंक 539 एंड जेबा इकबाल का आया था ऑल इंडिया रैंक 658 एंड बाकी आप लोग देख लेना, ये है इस कॉलेज का गेट 2021 का रिकॉर्ड। अब आते हैं most important point placement record. तो इसमें बताया गया है कि 100% Placement हो जाता है Ceramic Technology का एंड IT and CSE का 75 टू 80% हो जाता है। तो Ceramic Technology का जो एवरेज पैकेज था 3 लाख एंड हाईएस्ट पैकेज था 7.5 लाख। ओके, और IT and CSE का एवरेज पैकेज था 3 लाख एंड हाईएस्ट पैकेज था 4.50 लाख। ओके, सो आप लोग देख सकते हो IT and CSE के लिए TCS, Cognizant, Wipro, Infosys, Tech Mahindra आता है और Ceramic Technology के लिए Jindal South West Steel, Essar Steel, Steel Authority of India, Grindwell Norton, M Emicon, Tata Refractories, ऐसा कुछ कंपनीज आता है इस कॉलेज में। एंड uh, ये है Placement डेटा जो आप लोग देख सकते हो। Placement डेटा में 2020 2019 का बताऊंगा, बाकी आप लोग देख लेना। 2020 में 31 Ceramic Technology पास आउट हुए थे, जिसमें से 15 स्टूडेंट सिलेक्टेड हुए थे एंड सीएससी के लिए 45 पास आउट हुए थे, जिसमें से 23 स्टूडेंट प्लेस्ड हुए थे एंड IT में 31 पास आउट जिसमें 12 सीट 12 बच्चे प्लेस्ड हुए थे एंड 40 जो कंपनीज आया था 2020 में। उसके बाद 2019 27 पास आउट हुआ था Ceramic Technology से एंड 25 प्लेस्ड हुआ था, 42 पास आउट हुआ था सीएससी से, 30 स्टूडेंट प्लेस्ड हुआ था, 38 पास आउट हुआ था IT से, उसके बाद 16 प्लेस्ड हुआ था एंड टोटल कंपनीज आया था 40। ओके, तो यही था Placement रिकॉर्ड, बाकी आप लोग देख लेना। एंड ये है कुछ कंपनीज नेम 2020, 2009, 2018, 2017 में आया था, वीडियो पॉज करके आप लोग देख लेना। ओके, एंड ये है एक्चुअल जो रिपोर्ट, एक्चुअल रिकॉर्ड यानी Placement का रिकॉर्ड। तो आप लोग देख सकते हो 2018, 19 एंड 20 में 28 बच्चे प्लेस्ड हुए थे, 34 बच्चे प्लेस्ड हुए थे 19 में, 32 बच्चे प्लेस्ड हुए थे 18 में, जिसका एवरेज जो सैलरी पैकेज था वो 3 लाख, 3 लाख 25, 3 लाख 25 पैकेज था। ओके, एंड 543 ये बच्चे हायर स्टडी के लिए सिलेक्टेड हुआ था। ओके, एंड पीजीएस के लिए आप लोग देख लेना, ये है 18, 19, 20 में 18 बच्चे जो ग्रेजुएशन हुए थे, 656 पार्ट में यानी प्लेस्ड हुए थे एंड 121 जैसे हायर स्टडी किया था एंड इसका जो एवरेज सैलरी पैकेज था वो है 3 लाख एंड 3 लाख 25, यानी एवरेज पैकेज आप लोग बोल सकते हो 3 लाख टू 3 लाख 25। ओके, तो यही था एवरेज पैकेज इस कॉलेज का एंड हाईएस्ट आप लोग देख सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं। अभी आते हैं WBJEE रिकॉर्ड के मुताबिक क्या बोला गया है Placement रिकॉर्ड। तो WBJEE रिकॉर्ड के मुताबिक बोला गया है 2019 में 71 बच्चे प्लेस्ड हुए थे, जिसका मैक्सिमम सीटीसी था 7 लाख पर एनम एंड एवरेज सीटीसी था 5 लाख पर एनम। 18 में 77% स्टूडेंट प्लेस्ड हुए थे, 7 लाख पर एनम था एंड 5 लाख पर एनम। एंड 2017 में 81% स्टूडेंट प्लेस्ड हुए थे, जिसमें 10 लाख मैक्सिमम सीटीसी था एंड 5 लाख एवरेज सीटीसी था। ओके, तो यही था Placement रिकॉर्ड। सो यही था पूरा इन्फॉर्मेशन इस कॉलेज का। तो वीडियो अगर अच्छा लगता है तो एक लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कर देना। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तक के लिए बाय, टेक केयर।